खबर हर्दोई से है जहां ड्राइवर की लापरवाही से 12 वर्षी मासूम अमन जान चली गई पीछे दिवाल में वे दब गया बस से दबने से तुरंत अमन की मौके पर ही मौत हो गई और ड्राइवर मौके से फरार हो गया वहीं सूचना पर पहुची थाना अत्रॉली पुलिस पॉडी को उस्माटम के लिए भेज दिया गया है और बस को हिरासत में लेकर थाना अत्रॉ प्राइवर को हटा देते तो आज अमन जिन्दा होता परिजनों का रो रोकर गुरा हाल है लाक्षी तणना पर बच्चा उत्रा बच्चा उत्रे गाड़ी अगे ली बच्चा साइड में हुआ और ये थिनी वाड़ी पचले ली इस बच्चे को दिवाल में लड़ा जार ना देखा ना वाला कुछ नहीं वस तीथे बच्चे को उतर पायाज की तो तरब अधार तो करता था बहुत लोगों ने देखा बहुत त्रीस गाड़ी चलाता था बहुत जल्दी में कल था और गाड़ी पर ना कोई हलपर था ना कुछ था यहां आया के दरोगा साइब उन्होंने कंप्लेंट लिखी है अंशान दी तो उन्होंने कहा तो उन्होंने कहा हम सही करतेंगे इसके पहले वources नहीं किया उसमें करता है पाता था ना तो हेलपर के साथ साथ कुछ ना केला ड्राइबर बस गाड़ उचाटा था अभी तक आया ही नहीं उन्हों से कहा गया लेकिन कंडेक्टर को नहीं जिए उन्हों के मालग के मालक तो मिला नहीं वहांपर जो है कि अन्हों ने खाता था हम उसको मांको कर देंगे मैनलों सको सही कर देंगे ड्राइबर सही कर देंगे काड़ी सही कर दे हुए क्या क् andar से available इस तरीके से जो वियाइब कर रहे हैं और ऐसा ही अगर होता रहा तो आये दिन किसी ने बच्चों की शाथ भी इसी घठना घटित होता है जो विद्याले का प्रशाशन है प्रशाशन की भी कुछ जुम्मेदारी होती है कि हमारी गाड़ी के फ्रेटनस कैसी है अभी तक आपसे कोई मुलाका चीज नहीं कोई मुलाका देख फोन तक नहीं किया नहीं कूछ पूछा आएसे फीस के लिए बराबर फोल क्या करते थे पूछते थे पारन सीचर मेटिंग है आईए हम तो अपनी आपक में पढ़े हुए हम बच्चे को देख हुए हम उनको क्या इस्याद करेंगे उनको कुछ नहीं था उनके नहीं को नहीं एक बार तमेंट रहां किया ना मेरा ना मेरा प्सादा दो जब लिभी शुरास्तों को पुल्ट दिख है हम उनको तांफर मनेजर है और हर उन्होंने पर उमट्सने हिए अगज़ा जो जब घटना हुई संबंद में आपको मैंने पहले कुछ रख कराई ठी कर ने पहुंचा तो तुम्हें को के लिए सब्सक्राइब काई ते आज वेडर हम आपके आज आज पाइक आज बाधा है जो आज आज बाधा हाथा है चीज़ ने चाहेंगे आज अब कर दो आज है तो ऐसे हाथ्षा ने हुए तो चला जाए गर जुनिया से अब कर दो है हर्दोई से राम लखन की रिपोर्ट टीवी वान इंडिया नियोज